Hello everyone, welcome once again in my YouTube channel in AK career academy. तो देखिए, अभी हम लोग क्लास नाइन के physics को पढ़ रहे हैं, जिसमें आपको तीसरा चैप्टर पढ़ाया जा रहा है, बल तथा गति के नियम। और इसमें पिछले वीडियोस में हम इस चैप्टर के आ, सारे थ्योरिकल टॉपिक्स को कंप्लीट कर चुके हैं, न्यूमेरिकल क्वेश्चंस को भी बनाए थे। और इस वीडियो में हम इस चैप्टर के जितने सारे भी इंपॉर्टेंट objective questions है, लगभग 20-25 objective questions को देखेंगे जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा इस चैप्टर का। तो आइए स्टार्ट करते हैं। एक नंबर क्वेश्चन इसमें दिया गया है कि जो बल होता है यानी फोर्स, बल का क्या होता है? मतलब बल में ऑप्शन ए दिख रहा है कि केवल दिशा होता है या केवल परिमाण होता है। ऑप्शन सी कह रहा है कि दिशा और परिमाण दोनों होता है। ऑप्शन डी कह रहा है न ही दिशा और न ही परिमाण होता है। तो हम आपको बताए थे कि बल एक सदिश राशि है, यानी बल में दिशा भी और परिमाण भी दोनों होता है। तो इसका ऑप्शन सी सही है। दो नंबर क्वेश्चन है, बल का एसआई मात्रक क्या होता है? तो देखिए, बल का एसआई मात्रक क्वेश्चन न्यूटन होता है। बल का एसआई मात्रक क्या होता है? न्यूटन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक न्यूटन जो होता है वो किसके बराबर होता है? तो एक न्यूटन होता है एक kilogram into metre per second square के बराबर। और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि बल का फॉर्मूला ही होता है एम गुने ए। तो देखिए, बल का एसआई मात्रक निकालेंगे तो यहाँ एम का मतलब द्रव्यमान, तो इसका एसआई मात्रक किलोग्राम, और ए का मतलब त्वरण, तो इसका एसआई मात्रक मीटर पर सेकंड स्क्वायर। इसलिए एक न्यूटन में हो जाता है एक किलोग्राम इंटू पर इंटू मीटर पर सेकंड स्क्वायर, यानी इसका ऑप्शन सी जो है ये सही है। अब इसके बाद आते हैं चार नंबर क्वेश्चन पे और देखते हैं कि ये क्या कह रहा है। चार नंबर में दिया है निम्नलिखित में कौन सत्य है, यानी बल का फॉर्मूला ही पूछ रहा है। तो देखिए एफ is equal to M गुणे ए होता है, यानी ये वाला सही है, एम प्लस ए या एम माइनस या एम बट्टा ए, ये नहीं होता है फॉर्मूला। पांच नंबर में दिया है कि यदि एफ परिमाण का बल एम द्रव्यमान की किसी वस्तु पर ए त्वरण उत्पन्न करता हो तो क्या होगा? तो इसमें चारों ऑप्शन में से कौन सा सही है? मतलब एफ परिमाण का जो बल है अगर एम द्रव्यमान की वस्तु पर लगकर ए त्वरण उत्पन्न करता हो तब निम्नलिखित में कौन सही है, ये आपको देखना है। तो हम अभी आपको बताएं कि एफ is equal to formula होता है एम गुणे ए। तो अगर ऑप्शन ए चेक कीजिएगा तो इसमें कह रहा है कि ए जो है एम के समानुपाती है, तो आ, मतलब इसको पहले एक दूसरे का अपोजिट साइड में भेजना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए कि एफ है तो एफ और एम गुणा में इधर आएगा तो भाग में, और ए उधर ही रह गया। तो देखिए ए ऊपर है और एम कहाँ आ गया, नीचे आ गया। तो ए में और एम में दोनों में व्युत्क्रमानुपाती रिलेशन होगा, यानी इनवर्स रिलेशन होगा। तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं कि ए समानुपाती एफ को हटाइएगा तो एक बट्टा एम, यानी इसका आंसर होगा ए इनवर्स प्रोपोर्शनल एम का, यानी ए समानुपाती वन बाई एम। तो ये वाला ऑप्शन सही है, मतलब ए और एम ये दोनों समान व्युत्क्रमानुपाती होता है। इसके कहने का मतलब ये है कि मान लीजिए कि आप किसी वस्तु पर बल लगा रहे हैं, आप किसी वस्तु पे मान लीजिए कि पांच न्यूटन का बल लगा रहे हैं, ठीक है, तो अगर उस वस्तु का द्रव्यमान कम होगा तो उसमें ज्यादा एक्सेलरेशन उत्पन्न होगा, यानी अगर ये m जो है कम है उसका वजन, तो त्वरण जो है आप ज्यादा उत्पन्न कर सकते हैं, लेकिन अगर ये द्रव्यमान अगर अधिक है, बहुत अधिक, तो उसमें ज्यादा त्वरण आप उत्पन्न नहीं कर सकते हैं, यानी दोनों में उल्टा संबंध है। तो हम लिख सकते हैं कि A is inverse proportional M, इसलिए हम लिखे हैं A और समानुपाती का चिन्ह देकर वन बाई एम। और ये तो किसी भी तरह से सही नहीं दिख रहा और ये भी सही नहीं होगा, क्योंकि ए में और एफ, एफ भी ऊपर है, ए भी ऊपर है, तो दोनों में तो समानुपाती है, लेकिन यहाँ पे व्युत्क्रमानुपाती दिया है, इसका ऑप्शन बी जो है सही होगा। अब आइए इसके बाद हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर छह के तरफ। यहाँ पे कह रहा है कि घर्षण बल हमेशा काम करता है। तो हम आपको बताए थे कि घर्षण बल उस बल को कहा जाता है जो किसी वस्तु के गति का विरोध करता है, किसी वस्तु के गति को रोकता है, यानी घर्षण बल कभी भी गति के विपरीत दिशा में काम करता है। तो इसका ऑप्शन जो है बी सही है। सात नंबर में कह रहा है पांच किलोग्राम द्रव्यमान का एक पिंड है, उस पर कितना बल लगाया जाए कि उसमें इतना का त्वरण उत्पन्न हो जाए। तो देखिए एफ is equal to बताया ना हम आपको एम गुणे ए होता है, तो एम कितना है पांच के जी और त्वरण कितना उत्पन्न करना है दो मीटर पर सेकंड स्क्वायर का, तो पांच दूना दस न्यूटन, इसका मतलब उस पर कितना बल लगाना पड़ेगा, उस पर दस न्यूटन का बल जो है हमें आरोपित करना पड़ेगा। आठ नंबर में दिया है कि तीन केजी की एक वस्तु है, अगर उस पर ती-, तीन न्यूटन का बल लग रहा हो तो फिर उस वस्तु में त्वरण जो उत्पन्न होगा वो कितना होगा। तो हम आपको बता दें कि एफ is equal to जब होता है एम गुने ए, तो आपको त्वरण निकालना है ना, तो ये एफ है तो एफ एम गुणा में इधर भेज दीजिएगा तो एम क्या होगा भाग में, तो त्वरण निकालना है तो एफ में एम से भाग देना पड़ेगा। तो तीन न्यूटन का बल लग रहा है और उसका द्रव्यमान यानी एम है तीन, तो तीन में तीन से भाग दीजिएगा तो एक आएगा, यानी इसका आंसर होगा एक metre per second square. Next question है नौ नंबर, न्यूटन के गति के किस नियम से जड़त्व की परिभाषा प्राप्त होती है? तो इसका आंसर होगा प्रथम, न्यूटन के गति का जो प्रथम नियम है, जो पहला नियम है, उसी से जड़त्व का परिभाषा प्राप्त होता है। क्योंकि जड़त्व का परिभाषा होता है, जड़त्व किसी वस्तु के अंदर पाए जाने वाला वह गुण है जो उस वस्तु के अवस्था में परिवर्तन का विरोध करता है। यानी अगर कोई वस्तु गतिशील अवस्था में तो गतिशील अवस्था में ही रहने देना चाहेगा जड़त्व का जो क्वालिटी है, और विराम अवस्था में तो विराम अवस्था में ही जड़त्व रहने देना चाहता है। और न्यूटन के गति का पहला नियम ही था जिससे ये जड़त्व का डेफिनेशन मिल पाया है। जड़त्व का दस नंबर क्वेश्चन है, जड़त्व का गुण किसी किसी वस्तु में होता है, प्रत्येक वस्तु में होता है, किसी भी वस्तु में नहीं होता और केवल गतिशील वस्तु में होता है। तो देखिए इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, जड़त्व का जो गुण है वो दुनिया की किसी वस्तु के लिए अप्लीकेबल होता है। यानी कोई भी वस्तु है, अगर वो विराम में है तो विराम में ही रहना चाहेगी, गति में है तो गति में ही रहना चाहेगी। यानी उसमें जो जड़त्व का क्वालिटी है वो उसके अवस्था को बदलने देना ही नहीं चाहता है। तो ये प्रत्येक वस्तु में होता है। ग्यारह नंबर में कहा रहा है कि किसी वस्तु पर जो आरोपित बल है, यानी जो बल का मान है वो क्या होता है, धनात्मक होता है, ऋणात्मक होता है, शून्य होता है या तीनों हो सकता है। तो इसका आंसर होगा इनमें से सभी, तीनों हो सकता है, क्योंकि भाई बल निकालने का फॉर्मूला ही होता है एम गुणे ए। और हम आपको बताए थे कि जो एक्सेलरेशन का मान है ये प्लस में जब आएगा तो बल का भी मान प्लस में होगा, अगर एक्सेलरेशन माइनस में आएगा तो बल का भी मान माइनस में आएगा, अगर एक्सेलरेशन जीरो हो गया तो बल का भी मान जीरो होगा, यानी बल का मान तीनों हो सकता है। तो इसका ऑप्शन डी सही है, इनमें से सभी। तो अभी यहाँ ग्यारह क्वेश्चन देखे, इसमें कुछ और क्वेश्चन समझना है तो आइए देखिए उसको भी। बारह नंबर क्वेश्चन में दिया गया है किसी वस्तु के जड़त्व की माप होती है। किसी वस्तु के अंदर जो जड़त्व का गुण होता है उसको मापना अगर हो तो उसके जड़त्व की माप किससे होती है। तो आपको याद रखना है कि किसी वस्तु के जड़त्व की माप जो है उस वस्तु के द्रव्यमान से होती है। आपको एग्जाम्पल देते हैं, जैसे मान लीजिए कि या तेरह नंबर क्वेश्चन ही आप समझ लीजिए, जैसे पूछा गया साइकिल, मोटरसाइकिल और रेलगाड़ी तीनों में किसका जड़त्व अधिक है। तो चूंकि जड़त्व की माप उसके द्रव्यमान से होती है तो तीनों में सबसे ज्यादा द्रव्यमान किसका होगा, रेलगाड़ी का। तो हम कहेंगे कि इसमें रेलगाड़ी का जड़त्व जो है सबसे अधिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है किसी वस्तु का संवेग किस पर निर्भर करता है। तो देखिए संवेग का फॉर्मूला होता है द्रव्यमान गुने वेग, यानी वो द्रव्यमान पर भी निर्भर करता है और वेग पर भी निर्भर करता है। ऑप्शन ए में कह रहा द्रव्यमान, ऑप्शन बी में कह रहा वेग, लेकिन हमारा ऑप्शन होगा सी सही, ए तथा बी दोनों पर। पंद्रह नंबर में पूछा है कि संवेग के लिए सही समीकरण है। संवेग को पी से इंडिकेट करते हैं और पी बराबर होता है द्रव्यमान गुने वेग, यानी P is equal to M V, इसका ऑप्शन ए सही है। सोलह नंबर में कह रहा है कि संवेग का एस आई मात्रक क्या होता है। तो चूंकि संवेग का फॉर्मूला है द्रव्यमान गुने भी, इसलिए इसका एस आई मात्रक क्या होगा, तो द्रव्यमान का एस आई मात्रक किलोग्राम और वेग का एस आई मात्रक मीटर पर सेकेंड। तो संवेग का एस आई मात्रक हो गया किलोग्राम इंटू मीटर पर सेकेंड। सत्रह नंबर में कह रहा है कि संवेग में परिवर्तन की दर निम्नलिखित में किस राशि को सूचित करती है। तो आप याद कीजिए जो हम बताए थे न्यूटन की गति का दूसरा नियम कि किसी वस्तु के संवेग में परिवर्तन का दर उस वस्तु पर लगाए गए बल के समानुपाती होता है, यानी संवेग में परिवर्तन की जो दर है वो बल को सूचित करती है। तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। अठारह नंबर में दिया गया है कि 100 किलोग्राम द्रव्यमान की एक वस्तु है, 100 किलोग्राम द्रव्यमान की एक वस्तु है जिस जो 5 मीटर पर सेकंड की वेग से चल रही है, तो इसका संवेग कितना होगा। तो संवेग बराबर होता है द्रव्यमान गुने वेग।
सौ गुणे पाँच तो कितना हो जाएगा? फाइव हंड्रेड, पाँच सौ किलोग्राम मीटर पर सेकेंड। उन्नीस नंबर में कह रहा है कि किसी गतिशील वस्तु का, कोई गतिशील वस्तु है, अगर उसके वेग को आधा कर दिया जाए तो उसका संवेग कितना हो जाएगा। जैसे मान लीजिए कि कोई वस्तु है जिसका द्रव्यमान पाँच केजी है और उसका वेग जो है दस मीटर पर सेकंड है, तो उसका संवेग कितना होगा? पचास। लेकिन उसके द्रव्यमान उतना ही है, लेकिन उसके वेग को हम आधा कर दिए, वेग को आधा कर दिए तो संवेग हो जाएगा पचास पच्चीस। तो देखिए वेग को जब हम आधा किए ना तो संवेग भी क्या हो गया? आधा हो गया, पचास से घटकर पच्चीस हो गया, यानी इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। यानी जब आप किसी वस्तु के वेग को आधा करते हो तो उसका संवेग भी आधा हो जाता है। बीस नंबर में कहा रहा है कि प्रत्येक क्रिया के बराबर और विपरीत प्रतिक्रिया होती है, ये यह कौन सा गति का नियम है? तो हम आपको बताए थे कि यदि हम किसी वस्तु पर एक बल लगाते हैं तो वस्तु भी हम पर मतलब एक बल आरोपित करती है, लेकिन उसका दिशा थोड़ा उल्टा होता है, दिशा उसका विपरीत होता है। तो इसी चीज़ को यहाँ कहा जा रहा है कि प्रत्येक क्रिया के बराबर विपरीत प्रतिक्रिया होती है जिसका वैल्यू बराबर होता है। तो ये न्यूटन के गति का तीसरा नियम है, तो ऑप्शन सी इसका सही मानेंगे हम लोग। इक्कीस नंबर में कहा रहा है बंदूक का प्रतिक्षेप, यानी बंदूक जब बंदूक से जब गोली शूट किया जाता है तो बंदूक पीछे की ओर भागता है, ये किसके संरक्षण के सिद्धांत पर काम करता है? तो ये संवेग के संरक्षण के सिद्धांत पर काम करते हैं, यानी वो मोमेंटम जो संवेग जो गोली से गोली छोड़ने से जो संवेग प्राप्त हो रहा है वो बंदूक पीछे भागता है ताकि उस संवेग को आ, मतलब बरकरार रख सके। तो ये संवेग के संरक्षण के सिद्धांत पर काम करता है। तो इस प्रकार इक्कीस इक्कीस क्वेश्चन जो है इसमें टोटल हम ऑब्जेक्टिव बनाए। इस वीडियो में हम इतना ही रहने देंगे और अगले वीडियो में स्टार्ट करेंगे क्लास नाइन के physics का चौथा चैप्टर, और यह है गुरुत्वाकर्षण यानी ग्रेविटेशन।